आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी कि किस तरह से आप नेचुरल तरीके से अपने स्किन के कलर को फेयर कर सकते हैं, pigmentation, dark spot, sun tan को इजीली रिमूव कर सकते हैं। अगर फेस पे अनइवन स्किन टोन है, ब्लेमिशेस हैं, डार्क स्पॉट है, तो उनको किस तरह से आप रिमूव कर सकते हैं। बहुत ही नेचुरल सा तरीका बताऊंगी और बहुत ही इजी सा मेथड जिसमें आपको कोई भी ज्यादा झंझट भी नहीं करनी है। सो वीडियो को एंड तक जरूर देखना और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करना। आप देख रहे हैं Beauty utsav, मैं हूं Pooja. Let's move on to the video. So guys, आज हम बात करने वाले हैं how to remove pigmentation, dark spot and get glowing skin naturally. So देखिए, इसके लिए बहुत ही मैंने एक अच्छा इंग्रेडिएंट यूज किया है। I am sure वो आपके घर में भी अवेलेबल जरूर होगा। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं बात कर रही हूँ alovera get की। गाइस, alovera get में होती है anti inflammatory, anti bacterial properties. मतलब ये समझ लीजिए आपकी स्किन के लिए, आपके बालों के लिए एक वरदान की तरह काम करता है। तो चलिए देख लेते हैं कि किस तरह से आपको alovera get use करना है। और जो नेक्स्ट इंग्रेडिएंट की मैं बात करने वाली हूँ वो बहुत ही मैजिकल इंग्रेडिएंट है और ये है vitamin E capsule. Friends, जितने भी ब्यूटी एक्सपर्ट होते हैं, जितने भी हेयर एक्सपर्ट होते हैं, वो अपने सीक्रेट जो रेसिपी होती है उसमें Vitamin E capsule को जरूर ऐड करते हैं। क्योंकि अब तक मैं इतनी वीडियो बना चुकी हूँ बट Vitamin E का जो कैप्सूल होता है उसका कोई भी रिप्लेसमेंट नहीं है। इसका रिजल्ट अमेजिंग है। Vitamin E आपकी स्किन को नेचुरली ग्लोइंग बनाने के लिए, स्किन से पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट को रिमूव करने के लिए बहुत ही हेल्पफुल होता है। सो, चलिए देख लेते हैं कि किस तरह से इन दोनों को आपको यूज करना है जिससे आप भी नेचुरली अपनी स्किन से पिगमेंटेशन, डार्क स्पॉट को रिमूव कर सकते हैं और आप अपनी स्किन के कलर को एक टोन फेयर पा सकते हैं। सो, चलिए देख लेते हैं इसके लिए क्या करना है। तो सबसे पहले आपको लेनी है एक एलोवेरा लीफ। देखिए यहाँ पर जो मैंने यूज किया है, मैंने फ्रेश alovera get का यूज किया है, बट अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो किसी अच्छे से ब्रांड का आप मार्केट का भी यूज कर सकते हैं। सो, सबसे पहले तो इसके जो कांटे हम निकाल लेंगे, दोनों साइड से कांटे निकाल लेना है और इसको सिर्फ हाफ कट कर लीजिएगा। हाफ कट करने के बाद एक बार इसको बीच से और कट कर लीजिए और आप नाइफ की हेल्प से इसमें थोड़े थोड़े से कट लगा दीजिए। अब आपको क्या करना है, अब देखिए ये जो एलोवेरा होगा ना, ये आपके स्किन पे इतने अच्छे से वर्क करेगा, ए, मतलब मैजिक की तरह ये काम करेगा आपकी स्किन पे। तो आपको क्या करना है, आपको लेना है एक Vitamin E capsule और सिर्फ इस जो आपके एलोवेरा लीव है इस पे आपको डाल देना है। अच्छे से आपको ये पूरा डाल देना है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। उसके बाद बहुत ही इजी है, आपको लेना है एलोवेरा की जो दोनों लीव है, इसको अपने फेस पर, अपने फोरहेड पर, अपने पूरे फेस पर इसको अप्लाई कर लेना है। अच्छे से इसकी मसाज करनी है।
अब गाइस इतना आप करेंगे ना, उतने में ही आप देखेंगे कि आपकी स्किन में जब ये अंदर चला जाएगा ना alovera gel, तो बहुत ही अच्छे से आपको एक ग्लो देखने के लिए मिलेगा। सो, इस तरह से आपको दोनों हाथों से अपने पूरे फेस पर अच्छे से इसकी मसाज कर लेनी है, अच्छे से इसको अप्लाई कर लेना है। जब आप इसको अप्लाई कर लेंगे उसके बाद जो नेक्स्ट स्टेप आता है वो आता है आपको अपने फेस की किस तरह से मसाज करनी है। अब देखिए फेस मसाज के लिए या तो आप गौशा का यूज कर सकते हैं जो कि आपको मार्केट से इजीली मिल जाता है, या फिर अगर आपके पास अवेलेबल नहीं है तो आप स्पून की हेल्प से भी फेस मसाज कर सकते हैं, या फिर आप इस तरह से भी अपने फेस की मसाज कर सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर मैंने इस तरह से ही फेस की मसाज किया है। कुछ सिंपल स्टेप्स आपको फॉलो करने हैं और इस तरीके से आपको अपने फेस की अच्छे से मसाज करनी है। एक चीज का हमेशा आपको ध्यान रखना है, जब भी आप अपने फेस की मसाज करेंगे तो हमेशा आपको अपवर्ड डायरेक्शन में करनी है, मतलब नीचे से ऊपर की तरफ करनी है। कभी भी आपको अपने फेस की मसाज ऊपर से नीचे की तरफ नहीं करनी है, क्योंकि ऊपर से अगर आप नीचे की तरफ मसाज करते हैं तो इससे आपकी स्किन जो है वो लटक सकती है, स्किन टाइटन अप नहीं होगी। बट अगर आप नीचे से ऊपर की तरफ इस तरह से मसाज करेंगे तो मसाज के जो बेनिफिट होते हैं ना, वो होता है कि आपको यंगर दिखाने का काम करता है, आपकी एज को कम दिखाता है, आपकी स्किन को टाइटन अप करने के लिए बहुत ही अच्छा होता है मसाज करना। सो, इस तरह से गाइस आपको इस अपनी मसाज को कंप्लीट कर लेना है और उसके बाद फिर नॉर्मल पानी से अपने फेस को वॉश कर देना है। फेस को वॉश करने के बाद इंस्टेंट आप देखेंगे कि आपका फेस आपको बहुत ही सॉफ्ट फील होगा और स्किन एकदम ग्लोइंग सी आपको नजर आएगी। एक ही एप्लीकेशन में आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बट अगर इस एप्लीकेशन को आप डेली अगर नहीं कर सकते हैं तो आप ऑल्टरनेट डेज पे कर सकते हैं, बट हफ्ते में तो आप जरूर एक बार कर ही लीजिएगा, अल्टरनेट भी अगर आप नहीं कर सकते हैं तो। बट अल्टरनेट भी करेंगे तो आपको बहुत ही जल्दी रिजल्ट मिल जाएंगे। आपकी जितने भी अगर डार्क सर्किल है, पिगमेंटेशन है, वो बहुत ही जल्दी से रिमूव हो जाएंगे। सो, इस तरह से आपको ये अप्लाई करना है। और गाइस एक चीज का आपको याद रखना है कि अगर आपकी स्किन बहुत ज्यादा सेंसिटिव है तो एक बार आप पैच टेस्ट जरूर कर ले, उसके बाद ही इसको अप्लाई करें। और अगर आपके फेस पर एक्टिव एक्ने है तो भी इस रेमेडी को अप्लाई ना करें। आपके जो एक्ने हैं वो थोड़े सही हो जाने दें, उसके बाद ही इसे अप्लाई करें। और आपको ये बहुत ही जेंटली करना है, ऐसे नहीं कि बहुत ही हार्श तरीके से आप इसकी मसाज करेंगे, बहुत ही जेंटली आपको अपने फेस पे इसकी मसाज करनी है। सो I hope guys आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो करना है लाइक, पहली बार चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, जिससे मैं नेक्स्ट टाइम जब भी वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलेगा सबसे पहले। सो, मिलती हूँ गाइस बहुत जल्द मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching, bye bye.